Assalamualaikum, पिछली वीडियो में हमने discuss किया था कि stock का यानि inventory का अगर beginning balance maintain करना हो तो किस तरीके से आप वो beginning balance maintain कर सकते हैं और आज हम यह समझेंगे कि अगर हम stock खरीदें और अगर हम stock बेचें यानि अगर हम माल खरीदें और अगर हम माल बेचें तो किस तरह से tally में हम उसकी entry को record कर सकते हैं तो start करते हैं आज की इस वीडियो को tally open करते हैं tally open है और सबसे पहले आप जाएंगे किस में accounting vouchers में अब आप जो है वो inventory खरीद रहे हैं और inventory बेच रहे हैं यह आपका कोई beginning balance नहीं है बलकि यह transaction हो रही है जब transaction होगी transaction किसे कहते है लेन देन के मामलात को तो जब आप लेन देन के मामलात कर रहे हैं तो फिर transaction के हिससे में आ जाएंगे तो sir पहले भी तो हम कुछ ऐसी transaction में आना चाहिए था जो आपने inventory का beginning balance लेका था तो देखिए inventory का beginning balance में हमने transaction नहीं की थी कुछ लेन देन नहीं किया था बलके हमारे पास पहले से stock रखा हुआ था पहले से हमारे पास माल रखा हुआ था लेकिन अब हम माल खरीदेंगे भी माल बेचेंगे भी और अब हम उसे यहाँ पर stock में record करते चले जाएंगे तो आएए accounting vouchers पर चलते हैं मैं accounting vouchers को open करता हूँ जैसे कि आपको पहले मालो में कि यह accounting vouchers आपके पास open हो गए है अब आते हैं अपनी transactions पर ये है कुछ मामूली सी transaction August 1st कहरें sold 2 sun silk shampoo to Mr. X for Rs. 250 each on account आपने 2 sun silk shampoo जाए वो Mr. X को बेचे हैं उधार पर आए तरह इसकी entry record करते हैं तैली में sale कर रहे हैं अगर आप sale कर रहे हैं तो कौनसा voucher बनाएंगे आप क्यूंकि inventory stock sale कर रहे हैं merchandise sale कर रहे हैं और वो भी उधार पर sale कर रहे हैं तो अगर merchandise आप उधार पर sale करते हैं तो इसके लिए sales voucher बनेगा यानि F8 दबाएंगे आप अपने keyboard से या पर इसके click कर दीजिए यह sales voucher आगया ठीक है तो पूछ रहा कोई reference number अगर है तो दे दीजिए आपने वोला नहीं कोई reference number हम नहीं देना चाह रहे है date क्या है August 1st 1st 8, 2021 1st August 2008, Sunday का देने बताओ, Sunday को काम करते हैं party name किसको बेच रहे हैं आप Mr. X को बेच रहे हैं अब Mr. X का नाम तो यहाँ पे accounts pay bill में लिखा हुआ है भाई यह थोड़ी सी किषड़ी पग गई है क्यूगे हमने जो पहला सा हौल किरेट किया हो था जो आपको पहला याद हो बहुत पहला तो उसमें Mr. X का नाम जहाँ अचांट पे बिल के तो एक काम करते हैं कि हम इनका नाम जो X यहाँ पर लिखा जहां जहां X आएगा हम इनको कर देते हैं Mr. B ठीक है तो X को कर दिया हमने B अब Mr. B का नाम तो सर यहाँ है ही नहीं अगर नहीं है तो create कर लीजे alter C से create करते हैं आप नया नाम alter C तो लिखा आपने यहाँ पर Mr. B और क्यूंके Mr. B को आप उधार पर सामान बेच रहे हैं आपके customer है यह तो आपको इनसे पैसा लेना है पैसे लेने के लिए accounts receivable मैं फिर कह रहा हूं कि account receivable लिखना जरूरी नहीं है यह सिर्फ आपकी असानी के लिए है तो account receivable किस category में आता है सरी आता है sundry debtors का यह रहा sundry debtors okay maintain balance bill by bill चाहे तो yes कर दीजे चाहे तो no कर दीजे default credit period चाहे तो लिखना चाहे तो लिख दीजे नहीं तो okay default credit period जो है अगर आप इसका देना चाहते है तो दे दीजे नहीं तो फोड़े से पीछे आ गया था मैं गलती से तो दे दीजे नहीं तो it's okay inventory values are affected inventory की value का इस पर फर्क पड़ेगा या नहीं पड़ेगा आप no करना चाहते तो no कर दीजे yes करना चाहते तो yes कर दीजे अगर कोई delivery note number है तो आप यहाँ पर लिखेंगे नहीं है तो इसे चोड़ देंगे dispatch document number ठीक है जब आप dispatch करते हैं याई कि मल यहाँ से निकलेगा तो आप उसकी एक slip बनाते हैं तो उसका dispatch number यहाँ पर लिखेंगे dispatch through किसके through आप dispatch कर रहे हैं इसके जरीए आप बिजवार हैं आप उसका यहाँ पर dispatch का वहाँ पर detail लिखेंगे destination dispatch कहां से हो रहा है उसका destination देंगे आप तिक है उसके बाद order number कोई order number अगर आपके पास पहले अगर इसका order receive हुआ था कोई decide नहीं हो तो छोड़ दीजे other references कोई और references लिखना चाहते तो लिख दीजे terms of delivery delivery की क्या शरायत होंगी के पांच दिन में deliver होगा छे दिन में या ऐसे deliver होगा वैसे deliver होगा लिखना चाहें तो लिखें नहीं तो it's okay छोड़ दीजे बायर का नाम क्या है Mr. B, बायर मतलब वो जो आपसे खरीद रहा है आप उसे sale कर रहे है उसका अगर address लिखना चाहते है तो address लिख दीजे उसका अगर text registration number लिखना चाहते हैं तो लिख दीजे नहीं तो छोड़ दीजे और आगे बढ़ जाए ठीक है भई अच्छा भई अब यहाँ पर आपको याद होगा जब हमने without inventory काम के तो हमने यहाँ पर direct sale लिख दिया था और direct उसका amount लिख दिया था लेकिन अब हमें यहाँ पर detail लिखनी है वो कहरा है आपसे name of item क्या आपने बेचा है तो हमने sunsilk shampoo बेचा है तो sunsilk as दबाईए वो आपको बता देगा यह रा sunsilk list of items आपके items के list आ गई ठीक है sunsilk तो sunsilk ले लिजे भाई आपके item मतलब यह काम वाले item ठीक है कुछ उल्टा सीधा ना समझेगा order number कोई order number receive वह था क्या आपको नहीं हमें कोई order पहले से receive नहीं हुआ अगर कोई order number होता है तो आप यहाँ पर वो order number लिख सकते है और अगर नहीं है तो छोड़ दीजे not applicable लिखना चाहे not applicable कर दीजे कोई order receive नहीं हुआ ठीक है भई not applicable लुकेशन लुकेशन बताइए तो अभई संसिल कहाँ पर है कराची में है या लहोर में है संसिल के सर लहोर में है लहोर से जाएगा देखे वो शो कर रहा है कराची में ह अच्छी बात है कि हमारे पास पूरी डिटेल शो हो गई है कि इसका batch number क्या है 13 है इसकी manufacturing rate क्या है 1st January 2023 सारी बात है यहां पर शो हो गई तो batch number आ गया इसका ठीक है S13 manufacturing rate भी आ गई और expiry rate भी आ गई ठीक अब कितनी quantity आप sale कर रहे है आप 2 quantity sale कर रहे है 2 तो आप यहां पर ल rate था वो 200 का rate अगर याद नहीं तो हमने इसका rate maintain किया था 200 का लेकिन देख आप लिखा हुआ है Sunsilk की जो bottle थी वो 200 की एक थी लेकिन यह की cost price थी जिस पर हमने उसे खरीदा था और अब की बार हम customer को sale कर रहे है तो कितने पर sale कर रहे है 250 पर तो यहां पर आप selling price लिखेंगे जिस कीमत पर आप customer को sale कर रहे है यानि 250 यहां पर लिखी जाएगी ठीक है 250 की एक bottle है तो दो bottles कितने की हो गई 500 की tap दबाएंगे tap दबाएंगे tap दबाएंगे tap दबाएंगे date सही है बिल्कुल और end of list ठीक है अब आप किस पर आजाएंगे end of list और कोई order नहीं है बस यह order था end of list तो यहां पर वो आपको पूरी detail चोगता है Sunsil की दो bottles है 500 के साब से 500 रुपय होगा tap दबाएंगे और कोई item अगर आपने उसको बेचा है एक के इलावा भी आप समान उसे बेच सकते हैं कर आपने उसे कोई और item बेचा है for example आपने उसे Nestle juice बेचा है तो आप यहां पर Nest दे लिख सकते हैं लेकिन फिलाल आपने नहीं बेचा तो हमने इसको छोड़ दिया ठीक है भाई तो इसे छोड़ दीजे और आप वापिस आजए यह end of list पर click कर दीजे end of list और tap दबाईए यह end of list हो गई आपकी two bottles 500 रुपय के साब से हो गई narration अगर लिखना है तो लिख दी संसिल्क शैंपू टू मिस्टर भी ठीक में खाल से इतना कफी है एक्सेप्ट यह हमारी पहली ट्राजेक्शन है उसके बाद august 3 में फिर से आपने सेल किया है पांच ने इसले जूस 35 रुपीस के हिसाब से mr. y को on account पर ठीक है mr. y को on account पर आपने सेल किया है सेल कर रहे हैं सेल्स वाउचर बनाएंगे और हम सेल्स वाउचर पर ही मौजूद है डेट है august 3 की तो आप यहां पर डाल दीजे august 3 august 3 2021 ठीक त्यूजडे का देने भाई ठीक है अब आते हैं पार्टी नेम पर जैसे आप पार्टी नेम पर आएंगे वो कह रहा है कि पार्टी नेम क्या है mr. y mr. y created नहीं है तो mr. y को create कर लीजे कैसे create करेंगे alter see दवाईए mr. y ठीक है यह भी accounts receivable की category में आते है और sunday debtors में आते हैं ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है सब सही है यह सारी चीज़े में फिलहाल blank चोड़ लाँ मुझे इसकी जरुबत नहीं है आपको जरुबत हो तो आप लिख सकते हैं sales ledger तो आप यहां पर लिखेंगे sales ledger और आपने ने क्या sale कि आपने ने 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 न Nestle juice बता दिया कोई order number था तो order number बता रही है नहीं है तो not applicable पे क्लिक कर दीज़े कोई order number नहीं है ठीक है location where juice बता है? juice लहूर में है, so click on Lahore वो कहारा आपके बास 20 pack रखे वे हैं nest juice के लहूर में रखे हैं कराची में नहीं रखे हैं और बता रहे हैं कि 20-20 रखे हैं आपके बस, okay done है, done कर दो, कितनी quantity sale कर रहे हैं, आप 5 quantity sale कर रहे हैं, एक कितने में sale कर रहे हैं, 35 के रहे हैं, 35 से multiply किया, तो 5 juicy कीमत बन गई है, 175 रुपे, ये सारी बाते सही हैं, इसको सही कर दीजे, end of list, end of list पे क्लिक किजे, okay, okay, सब tap, tap, tap क आदे चले याई है, और narration अगर लिखने हैं, तो लिख दीजे, time नहीं है, मेरे बास narration लिखने का छोड़ दीजे, narration optional है, छोड़ दीजे, accept कर दीजे, accept कर दीजे, okay, इसके बाद August 4, purchase कर रहे हैं, अब ज़रा दिहान से, purchase में बड़ी बात दिहान से सोच नहीं पड़ती है, purchase purchase के लिए हमें जाना पड़ेगा, purchase के लिए हमें जाना पड़ेगा, purchase voucher में, ठीक है, purchase कर रहे हैं, क्यूंकि आप inventory purchase कर रहे है, तो purchase voucher में जाना पड़ेगा, purchase voucher में गए, यह purchase voucher में आ गए, date है August 4, तो आप यहां पर दालें है, 4-8-2021, ठीक है भई, और name of party, Mr. A, अब प् जिनको हमने सामान सेल किया है, receival का मतलब है, जिसको आप सेल करते हैं, जबके यहां पर हम purchase कर रहे हैं, तो आगे पीछे होगा, तो इसको हम कर लेते हैं, क्या Mr. X कर लेते हैं, Mr. A को Mr. X कर लेते हैं, तो हमने इसको कर दिया, Mr. X, ठीक है, order number, कोई order number नहीं है, तो end of list कर द आगे, purchase ledger पर आगए, name of item, क्या purchase कर आपने, cold ring bottles, तो C दवाईए, cold ring आगई, cold ring हमारे पास 0 है, कोई भी cold ring नहीं है, इसलिए हम purchase कर रहे हैं, cold ring, हाँ, कोई order number है, हमने कहा नहीं, कोई order number नहीं है, not applicable, पूछ रहे है, location, कहां रखनी है cold ring को, तो cold ring कहाँ जाएगी, Lahore मैं, location Lahore बता दिया, आपने इसे, batch number, अब देखे, कोई batch number नहीं है, क्यों नहीं है, क्योंकि भाई, यह पहले से आपके बस थी नहीं, यह तो अभी अभी आ है, तो इसका batch number जो होँआ, आप खुद create करना चारे तो कर दीजे, C for, sorry, गल्ती हो गए मुझे, batch number create करने के लिए, आप को क्या करना पड़ेगा, यहाँ पर दबाईए, new batch number, ठीक है, new, वो कहका batch number बताईए, तो आपने लिखा यहाँ पर C, C for coldring, coldring का batch number नहीं है, 5, C5, ठीक है, tap दबा दिजे, यहाँ पर आगया, C5, ठीक है, अब वो आगे आप से पूछ रहा है, quantity, quantity कितनी परचेस की, आपन अगस उसकी manufacturing date है, आपने बोला नहीं, पहली अगस कर दो इसको, 1st August 8 होता है, 1st August 2021, 1st August 2008, 21 जब उसकी manufacturing date होगी है, ठीक है, और expiry date क्या होती है, भाई, इसकी expiry भी कम होती है, suppose कि यह एक महिने की expiry है, तो 1st September 2021, इसकी expiry date होगी, ठीक है, भाई, कर रहा है, end of list, आपने वो total, 20 रुपे के साफ से 480 रुपे की, tap दबाया, फिर tap दबाये, फिर tap दबाये, end of list, ठीक है, tap दबाये, narration लिखना चाहे, तो narration लिख दीजे, उनने tap दबाके, yes कर दीजे, ठीक है भाई, यह आपने purchase कर लिए, आगया आते है, इसके बाद purchase कर लिए, received 100 from Mr. Y, Mr. Y कौन, Mr. Y व उधार पे सेल किया था, तो आपने उनसे पैसे क्या किया है, 100 रुपे रिसीव किये, अब आप cash रिसीव कर रहे है, तो अगर cash रिसीव करें, तो कौन सा voucher बनना चाहिए, पैसा इनवाल्व हो, तो receipt या payment voucher बनना चाहिए, और आप क्यूंकिए पैसा रिसीव कर रहे है, त तो रिस्ट वाउचर बनना चाहिए यानि F6, रिस्ट वाउचर पर आए, ठीक है, तो सबसे बाइतों डेट पर आजएए, डेट क्या है यहाँ पर, August 7, 7, 8, 2021, ठीक है भाई, अकाउंट, पैसा कहां आ रहा है, आपको बताना है, क्योंकि आपने कैश रिसीफ किया है, कुछ नहीं लिखा है यानि कैश, तो कैश लिख दीजए आपर, कैश आया, फिर, किस से आपने पैसा रिसीफ किया है, आपको उसका नाम लिखना है, तो आपने पैसा रिसीफ किया है Mr. Y से, Mr. Y का है Mr. Y ये रहे, account receive हमें उनसे पैसा लेना था, Mr. Y जैसे ही आप click करेंगे, वो पूचे का भई कितना amount आपने उनसे receive किया, तो उनसे हमें लेने थे 175 रुपए, गरीब आदमी होने का कि भई अभी 100 रुपए ले लो, तो आपने हमें उनसे ले रिये 100 रुपए, और टैब दबाया अगेंस्ट रेफरेंस किसी बिल का रेफरेंस देना चाह रहे है कि भई किस बिल के बदले बेचा था आपने तो आप देना चाहिए तो ठीक है, नहीं तो न्यू या फिर on account कर दीजे, तो अगेंस्ट रेफरेंस किया, यह उनका बिल आगया भई ठेक हैंका, तीन थारिक का बिल था shayktा चैक करते हैं, हां, तीन थारिक का बिल था बिल कल सही, ठीक है, 175 रुपए का बिल था थे टैब दबाया, भी टैब धड़ाया, नेरेशन लिक्षन लिखना रिकेंशा लिखे, नहीं तो 800 के खतम होगी कहाने, तो यह आपका receipt voucher हो गया, फिर से purchase, आपने 10 secondary accounting के book purchase की, on account उधार पर खरीदी है, Mr. B से, तो आईए purchase voucher बनाते है, purchase voucher पर आगए, date क्या है यहाँ पर, August 10, 10, 8, 2021, ओ, क्या date डाली है सर आपने, 10, 8, 2021, ठेक है भई, और name of party, किस से purchase के आपने, Mr. B से, Mr. B से purchase कर रहे हैं, तो किशड़ी पक गई है, यहाँ पर वस सारी किशड़ी पक गई है, तो Mr. Z कर देते हैं इसको, purchase कर रहे हैं, तो accounts pay bill होना चाहिए, ठीक है, accounts pay bill कर दिया, end of list, end of list कर दीजे, और इसको okay कर दिया, यहाँ पर कह रहे हैं, आपसे purchase ledger, तो purchase का नाम लिख दीजे, purchase लिख दिया आपने, name of item, क्या purchase किया आपने, आपने second year accounting की book purchase किया, तो second year लिखता हूँ, यहाँ गया second year, second year accounting की book, एक ही book रखी हूँ हमारे पास, जब ही तो हम खरीज रहे है, order number कोई भी नहीं है, location, बुक्स रखी जाती हैं, कराची में, कराची में लखा दिये, quantity, कितनी purchase किया आपने, 10, 10 purchase किया है, rate क्या है, 200 रुपर, उसने भी बता दिया, 200 रुपर के रेट, अगर चेंज करना चाहिए, यह पर चेंज कर सकते हैं, कोई जरूरी नहीं है, 200 रुपर के रेट के साब से बन गए, 2000 रुपर, अब दिखें, यहां पर उसने, यहां पर उसने, यहां पर उसने, अप से अब आते हैं, लगा तो नहीं, वो इसने लगा क्योंकि आभी आपने रेसीव के, जब आगे इसको सेल करेंगे, तब इस पर वैल्यू एडिट टेक्स इस पर होता है, तो आपने पर्चेस के टेक्स के साथ, अब जब इससे आगे सेल करेंगे, तो आप इसमें मजीद 17% इस सेल्स वाउचर पर आगा, डेट क्या है, आउगस्ट 17, 17 ही है न, 17, 8, 2021, पार्टी नेम, Mr. Z लिखावा है, Z को नहीं सेल कर सकते हैं, क्योंकि Z तो अकाउंट पेविल में लिखावा है, Mr. A कर देते हैं, अकाउंट रसेबल को, यह सारी चीज़ है मैंने छोड़ दी, टाइ सेल कर रहे है, order number not applicable, location, कराची, कराची से सेल करेंगे, कितनी quantity सेल कर रहे हैं आप उसे, 3,500 रुपे के साब से, 3, 250, देखें, यहां पे भी शो कर रहे है, 250, आप चाहें तो इसकी सेलिंग प्राइस को चेंज कर सकते हैं, no problem, 250 और इसको end of list कर दीजे, end of list कर दिया आपने, tap दबा दिया, tap दबा दीजे, tap दबा दीजे, tap दबा दीजे, ठीक है बई, तो इस पे, total amount यहां पर आगया, इसको yes कर दीजे, और यह आपकी invoice safe होगे, जितनी invoice थी, oh sorry, एक invoice रहे गई है हमारी, August 20, cash paid to Mr. B, 1500, accounting vouchers पर आते हैं, cash pay कर रहे हैं, तो payment voucher बनेगा, payment voucher जली से बन ऐऔर, 2021, कहां से payment कर रहे हैं, cash pay कर रहे है, तो cash को select कर लीजे, और इस को pay कर रहे हैं, Mr. B, Mr. B café रोण तो पता ही हमे, Mr. B, तो याद भी हमें, चला भी, किसी को भी पेSpáng को pay कर देते हैं, Mr. X को pay कर देते हैं, Mr. X को pay कर देते हैं, Mr. X को pay कर देते हम, स् Fact made of purchasing, 15 ata, 15 ataốn पाप कर देता हूं किसी बिल का रेफरेंस नहीं देना चाह रहा है क्योंकि बहुत किषडी पगी है इसके अंदर ओन अकाउंड कर दिया ठीक है भई टरन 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 आथ ने इसको आगे कर दिया सही पिर अब जो मैं आपको चीज़ जने जा रहा है मुँष्ट सब्स कर यह स्टॉक सम्मری pe और हुद स्टॉक सम्मरी पर क्लिक करें गे अब यह आपके पास इस वäg कर एंथ श्टॉक summary show हो रही है, पहले coldering नहीं शो हो रही थिया, आपको यादए को पिछले lecture में लेकिन अब हमारे पास coldering show हो रही है, ठीक है, तो coldering आपके पास show हो रही है, और इसके लावा कुछ चीजों के balances तबदील होगा, जैसे second year accounting की एक book थी, अब आप देखें, second year accounting की कितनी books शो रही है, आपके पास 8 books शो हो रही है, क्यों शो हो रही है, आप इस पे click करेंगे, जैसे आप इस पे इंटर दबाएंगे, वो आपके detail शो करेगा, detail क्या शो कर रहा है, कि आपके पास एक book थी, ठीक है, आपके आप balance में, एक book थी, आपने 10 piece inward, inward का मतलब है आपने purchase किये, 2000 रुपे के, और outward, outward का मतलब है कि आपने sale किये, तीन books वो आपने sale किये, कितने रुपे के हसाब से, 1500 रुपे के हसाब से, तो आपके पास कितनी books पच गई, 800, sorry, 8 books पच गई, जिसकी कीमत कितनी बन रही है, 1600 रुपे बन रही है, ठीक है जी, यह FIFO method apply कर रहा है, वो यहाँ पर, FIFO method apply करने के बाद, उसको, उसकी calculation वो यहाँ पर शो कर रहा है, कि वो कह रहा है कि आपके पास, जो है, वो इस वक्त, 15, sorry, 8 books पचें, इसी कीमत कितनी है, 1600 रुपे, इसी तरीके से आप किसी भी चीज़ की, किसी भी आईटेम की, अगर आप डिटेल चेक करना चाहें, तो चेक कर सकते हैं, for example, संसल पे आईए, तो संसल के बारे में आपको बता रहें कि 5 bottles थी, दो बोटल आपने सेल कर दी, 500 रुपे के साब से, तो आपके पास 3 बोटल बचती है, 600 रुपे के साब से, ठीके बाई, तो यह आपकी पास जब समरी शो हो रही है, स्टॉक समरी के इस वक्त, क्लोजिंग बैलन्स किया है, यानि एंड बे हमारे पास कितने रुपे का माल रखा हुआ है, ठीके, यह आपकी क्लोजिंग इंवेंट्री आ गई, I hope के आपको इंवेंट्री के हवाले से इंट्री करना समझ में आ योगी, कि अगर हम स्टॉक खरीदें, या स्टॉक बेचें, तो उसकी इंट्री हम किस तरह से यहाँ पर रिकॉर्ड कर सकते हैं, इंशाला फिर मुलाकात करेंगे अगली वीडियो में तब तक के लिए अपना और अपनी फैमली का बहुत खया लखेगा टेक कियर, अल्ला हाफेज